Hello everyone and welcome to the series of object handling अभी तक हमने part 1, part 2, part 3, 4 and 5 तक वीडियो बना चुके हैं और आप जाके हमारी चैनल में चेक कर सकते हैं और next part है part 6 मैं आपसे इंशुरेंस क्यों खरिदू? आपकी तो उम्र काफी जादा है इससे अच्छा तो मैं किसी यंग एड्वाइजर से इंशुरेंस खरिदूगा ताकि वो मुझे जादा दिन तक सर्विस दे पाए अब इस problem को या इस objection को आप कैसे handle करेंगे अगर आप एक old age agent है तो आप इसे कैसे handle करेंगे तो आप कहेंगे सर आप तो बहुत experience वाली दिखते हैं तो आप ऐसे decision कैसे ले सकते हैं जाहिर से बात है जो नया advisor होगा उसको इतना experience ही नहीं होगा और वो अभी business सीखी रहा होगा और वो आपकी जरूरा की हिसाब से सही policy भी नहीं दे पाएगा क्योंकि इस business में मैं कहीं साले से हूँ मैंने हर उमर के लोगों को भीमा दिया है इसलिए मैं उन नए advisor की comparison में आपकी requirement के हिसाब से आपको better choice दे सकता हूँ आप मुझे बात बताई है कि अगर किसी को heart attack हो जाए तो वो कहां जाएगा city के best hospital में या किसी medical students के पाथ जाएगा what is your choice मुझे लगता है कि आपको समझ आ गया होगा कि कौन सा advisor आपके लिए best होगा